नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ लोकेंद्र त्यागी। उपचुनाव पर न्यूज स्टेट की महा कवरेज लगातार जारी है और शिवराज सिंह का जादू एक बार फिर से मध्य प्रदेश में चलता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि दो सीटों पर रिजल्ट अब आ चुके हैं और दोनों पर ही BJP ने कब्जा जमा लिया है। BJP प्रत्याशी शिशुपाल यादव ने कांग्रेस के नितेंद्र सिंह राठौड़ को हरा दिया है और ये सीट ऐसी थी पृथ्वीपुर जहां पर आशंका थी BJP को कि कुछ गड़बड़ हो सकती है। आरोप भी लगाए गए थे। देखिए, जब चुनाव हुआ उसके अगले दिन तमाम आरोप लगाए गए और ब्रजेंद्र सिंह राठौर का एक बड़ा कद था यहां पर, वो मंत्री भी रहे कमलनाथ सरकार में और बहुत ज्यादा उम्मीद यहां पर नहीं लग रही थी भारतीय जनता पार्टी को। हमारे साथ जितेंद्र जुड़ गए हैं इस वक्त ज्यादा जानकारी के साथ। जितेंद्र, इस सीट को जीतने के बाद जाहिर बात है BJP संतोष महसूस कर रही होगी, क्योंकि यहीं पर ऐसा लग रहा था कि उम्मीद कम थी भारतीय जनता पार्टी को, खासकर जिस तरीके से आरोप भी लगाए गए थे कि चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश की गई।
बिल्कुल, देखिए 15,687 वोट BJP को उस क्षेत्र से मिलना जिस क्षेत्र को लेकर लगातार BJP अपना पूरा फोकस कर रही थी, और वाकई में कहीं ना कहीं बड़ी जीत है BJP के लिए पृथ्वीपुर विधानसभा की। इस क्षेत्र की अगर हम बात करें तो देखिए ब्रजेंद्र सिंह राठौर यहाँ से मंत्री थे, इस क्षेत्र से विधायक थे, कमलनाथ सरकार में मंत्री भी रहे और इसके अलावा एक अच्छा उनका प्रभाव इस क्षेत्र में माना जाता था पृथ्वीपुर में। लेकिन जिस तरह से नतीजे उल्टे हुए हैं उसके बाद कहीं ना कहीं अब यहाँ पर मंथन कांग्रेस को करने की जरूरत है कि आखिर ऐसी क्या वजह रही, कहाँ ऐसा फेलियर हुआ है कांग्रेस के हाथों से। क्योंकि देखिए प्रत्याशी चयन में कांग्रेस ने यहाँ पर किसी प्रकार की कहा जा सकता है कि कुछ गलत कैंडिडेट को नहीं उतारा। नितेंद्र सिंह राठौर एक जीतने लायक यहाँ पर कैंडिडेट थे, लेकिन जिस तरह से BJP के शिशुपाल यादव ने यहाँ पर जीत हासिल की है, वाकई में उसके बाद कहने की कांग्रेस को इस बात का मंथन जरूर करना पड़ेगा कि इतने तमाम मुद्दे होने के बाद भी कांग्रेस आखिर क्यों अपने पक्ष में माहौल जनता के बीच में नहीं बना पाई। शिशुपाल यादव चूंकि समाजवादी पार्टी से आए थे, इसके लिए उनका लगातार विरोध भी हुआ था पूर्व में, और लगातार आपने देखा होगा कि शिशुपाल यादव को लेकर कांग्रेस ने भी कई ऐसे बयान थे जो जारी किए थे, लेकिन उनका ऐसा लगा कि कोई फर्क नहीं पड़ा। और आप देखिए जिस दिन मतदान हो रहा था उस दौरान सबसे ज़्यादा जो शिकायतें हुई थी चुनाव आयोग में वो भी सिर्फ और सिर्फ पृथ्वीपुर विधानसभा को लेकर ही हुई थी। और ऐसे में पृथ्वीपुर विधानसभा सीट से कांग्रेस की हार होना और BJP का जीतना अपने आप में बताता है कि BJP मजबूती के साथ इस चुनाव को लड़ी है। और शायद यही वजह है कहीं ना कहीं एक चूंकि सत्ता का सेमीफाइनल इसे माना जा रहा था इस चुनाव को, कि इस 2023 के जो चुनाव होने वाले हैं उसके पहले जो रिजल्ट आएंगे वो सत्ता का सेमीफाइनल के हिसाब से देखे जा रहे थे और 2023 में उस पार्टी को फ़ायदा मिलेगा। तो अब ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को जो फ़ायदा है वो 2023 के चुनाव में भी मिल सकता है। महंगाई एक बड़ा मुद्दा था, बेरोजगारी एक बड़ा मुद्दा था, किसानों की समस्या एक बड़ा मुद्दा था, आदिवासियों की समस्या एक बड़ा मुद्दा था, लेकिन ऐसा लग रहा है कि सारे मुद्दों को दरकिनार करते हुए जनता ने भारतीय जनता पार्टी को चुना है और उसका फायदा भी BJP को मिला है। पृथ्वीपुर विधानसभा को लेकर लगातार कयास लगाए गए थे कि लगातार हमारी जिनसे भी बात होती थी सब लोगों का यही कहना था कि पृथ्वीपुर कांग्रेस जीत जाएगी, बाकी सीटों पर संशय है कि क्या होगा। तो पृथ्वीपुर में इतना कॉन्फिडेंस होने के बाद अगर पृथ्वीपुर सीट यहाँ से कांग्रेस हारी है तो वाकई में अपने आप में कहीं ना कहीं अब कांग्रेस को मंथन करने की जरूरत है। जोबट में भले ही हम मान सकते हैं कि कहीं ना कहीं प्रत्याशी चयन में कांग्रेस ने गलती कर दी, लेकिन देखिए पृथ्वीपुर तो पूरी क्लियर थी कि पृथ्वीपुर में किस तरह से वोटिंग होगी और किस तरह से प्रत्याशी का चयन होगा और प्रत्याशी कौन बन के उतरेगा कांग्रेस का। बावजूद उसके उस क्षेत्र से हार होना ये अपने आप में गंभीर विषय है। फिलहाल देखिए, जीत जो जीतता है वही सिकंदर कहलाता है और ये हमेशा का जो नियम है वो रहा है। अब शिशुपाल यादव के हाथों में कमान है, देखना ही होगा कि 2023 से पहले वो क्षेत्र की जनता के लिए ऐसे क्या कार्य करते हैं कि इस जीत को वो लगातार 2023 के चुनाव में भी अगर पार्टी उन्हें टिकट देती है तो बरकरार रखें। लेकिन अभी वर्तमान में सबसे ज़्यादा अगर कांग्रेस को निराशा हाथ लगी है तो कहीं ना कहीं वो जोबट में लगी है, कहीं ना कहीं वो पृथ्वीपुर में लगी है, क्योंकि पृथ्वीपुर को लेकर कांग्रेस पूरे कॉन्फिडेंस में थी कहीं ना कहीं कि जो नितेंद्र सिंह राठौर हैं वो चुनाव जीतेंगे। और इसके अलावा जोबट को लेकर भी ये चर्चाएं थी कि कांग्रेस चुनाव जीतेगी क्योंकि यहाँ पे आदिवासी बाहुल क्षेत्र है और इसके अलावा पहले यहाँ पर जो विधायक थी कलावती भूरिया वो कांग्रेस से ही थी, लेकिन यहाँ पर पूरा तख्ता ही पलट दिया है क्योंकि सुलोचना रावत का टिकट BJP की तरफ से फाइनल होना, BJP में उन्हें मिलाना, फिर BJP टिकट उन्हें देती है, उनके लिए पूरे मंत्री लग जाते हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया की खास समर्थक मानी जाती है सुलोचना रावत भी, और यही वजह रही कि सिंधिया समर्थक मंत्री जो थे राजवर्धन सिंह राठौर वो लगातार सुलोचना रावत के साथ डटे रहे और जोबट में जाके चुनाव प्रचार भी किया। बड़े बड़े मंत्रियों की वहां पर सभाएं हुई, BJP के प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा भी वहां पहुंचे थे जब हम वहां ग्राउंड रिपोर्टिंग करने पहुंचे थे।
बिल्कुल, मैं लौटता हूं आपके पास। इस वक्त सुधीर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं पृथ्वीपुर से। सुधीर, क्या समीकरण बने कि कांग्रेस जिस सीट पर सबसे ज्यादा कॉन्फिडेंट थी वहीं पर हार का सामना करना पड़ा है?
जी बिल्कुल, जो पृथ्वीपुर विधानसभा उपचुनाव है यहाँ पे पहले से ही भाजपा पूरी तरह से फोकस किए हुए थी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा और संगठन के तमाम लोग और जो मध्य प्रदेश शासन के मंत्री हैं, सभी लोगों का डेरा पृथ्वीपुर में था और इन जो जोर है वो पूरा BJP लगा रही थी कि किसी भी तरीके से जो है उनकी योजनाएं हैं, जो जनता के बीच में उन्हें अपना जो संदेश जो देना है उसको लेकर BJP पूरी तरीके से उन्होंने अपना चुनाव प्रचार किया। खास तौर से सोशल इंजीनियरिंग का BJP को यहाँ फायदा मिलता जरूर दिख रहा है, क्योंकि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जिस तरीके से पृथ्वीपुर विधानसभा के दौरे पर आए और वो केवट समाज के घर रुके, साथ ही जिस तरीके से गोपाल भार्गव ने ब्राह्मण वोटरों को साधने का पूरा प्रयास किया, उसी तरह से जो भारत सिंह कुशवाहा उन्होंने कुशवाहा वोटरों को इकट्ठा करना और उनको एक संगठित करना शुरू किया।
Akash.
चलिए लौटते हैं सुधीर आपके पास, और बड़ी जीत है ये और BJP ने बड़े सोच समझकर इस चुनाव को लड़ा था। जितेंद्र, हम कह सकते हैं रैगांव में जिस तरीके से कांग्रेस की बढ़त है और वहां पर यह कहा जा रहा है कि ये तो हमेशा से BJP के लिए मजबूत सीट रही, जहां खुशी मिली होगी रैगांव में आगे बढ़ने की, वहीं पर एक बड़ा झटका है पृथ्वीपुर में कि यहां पर हम हार गए।
बिल्कुल देखिए, रेगांव की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो देखिए रेगांव का जो गणित है वो अलग ही है, क्योंकि रेगांव में पहले त्रिकोणीय मुकाबला होता था। उस दौरान भारतीय जनता पार्टी को यहाँ से फ़ायदा मिलता था, जुगल किशोर बागरी यहाँ से विधायक थे। लेकिन इस बार यहाँ पर त्रिकोणीय मुकाबला नहीं देखने को मिला, क्योंकि बीएसपी ने यहाँ पर अपने उम्मीदवार को ही नहीं उतारा। सिर्फ कांग्रेस और BJP के बीच में ये पूरा जो चुनाव था वो चल रहा था। और ऐसे में अगर हम रेगांव की बात करें तो जाहिर सी बात है कि अगर बीएसपी का जो वोटर होगा, चूँकि बीएसपी का कैंडिडेट नहीं था, तो ऐसे में बीएसपी का जो वोटर है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस के पास ही जाता है और उसी का फ़ायदा यहाँ पर कांग्रेस की जो कैंडिडेट है कल्पना वर्मा, उन्हें होता हुआ नजर आ रहा है। हाँ, हालांकि लगातार BJP ने यहाँ पर भी मेहनत की और मेहनत करने के साथ ही यहाँ तमाम जो चीज़ें थी वो की गई। देखिए, इस समय BJP कार्यालय में मौजूद हूँ, लगातार सभी के चेहरे पर खुशी नजर आ रही है और BJP के प्रवक्ता इस समय मेरे साथ मौजूद हैं राकेश शर्मा, हम उनसे बात कर लेते हैं। राकेश जी, पहले तो आपको बधाई हो, 4 में से 3 पर कब्जा।
जितेंद्र, कहीं ना कहीं देश की जनता और मध्य प्रदेश की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को दीपावली का गिफ्ट दिया है। हमारी सरकार जो लगातार जनता के बीच काम कर रही है और जनता रूपी भगवान ने आज हमको आशीर्वाद दिया है और ये बड़ा उत्साह और उमंग का समय है, क्योंकि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का छोटे से लेके हर कार्यकर्ता चुनाव में लगा हुआ था और जब चुनाव परिणाम हमारे पक्ष में आए तो हमारे चेहरे पे खुशी तो आएगी।
लेकिन राकेश जी, ये भी हमें नहीं भूलना चाहिए कि देश के मध्य प्रदेश के अंदर समस्या कहीं ज़्यादा थी, क्योंकि हमने भी ग्राउंड रिपोर्टिंग की थी तो उस दौरान हमें लोगों के मुंह से महंगाई, बेरोजगारी, किसानों की समस्या, ये तमाम मुद्दे सामने निकल कर आए थे। और ऐसे में सबसे बड़ी बात पृथ्वीपुर, जिसको लेकर कांग्रेस भी कॉन्फिडेंस थी और तमाम लोग कॉन्फिडेंस थे, और कहीं ना कहीं आप लोगों को भी डर था कि पृथ्वीपुर का परिणाम कुछ और हो सकता है, वहां से जीत हासिल करना।
देखिए, मैं तो आपके चैनल पे लगातार बैठा, मैंने हमेशा ये कहा कि भारतीय जनता पार्टी जीत रही है, क्योंकि हमें हमारे नेता भगवान के वरदान जो गरीबों के मसीहा शिवराज सिंह चौहान, क्योंकि पूरी भारतीय जनता पार्टी ने शिवराज सिंह चौहान का चेहरा और शिवराज सिंह चौहान जी की सरकार के काम और देश में मोदी जी की सरकार जो काम कर रही है उसको लेकर जनता के बीच गए थे। और आज अगर चुनाव के परिणाम हमारे पक्ष में आए तो कहीं ना कहीं हमारी नीतियों से, हमारी रीति से जनता सहमत है, इसलिए हमारे पक्ष में परिणाम आए।
लेकिन हम वही बात करें कि पूरे देश में चुनाव चल रहे थे, जिस राज्य में जिसकी सरकार थी वहां पर उसे फायदा मिला। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, यहाँ पर आपको फायदा मिला, ये भी तो माना जा सकता है।
देखिए, मैं बार बार कह रहा हूं कि गांव, गरीब, किसान, वो आमजन की चिंता करने वाली शिवराज सिंह चौहान की सरकार है।
आज हमारी जो योजनाएं चल रही हैं, आपने किसान की बात करी, केंद्र में 6000 रुपये मोदी जी पूरे देश में किसानों को दे रहे हैं। मध्य प्रदेश में एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ पे 4000 रुपये अतिरिक्त उनको मिल रहे हैं, 10,000 रुपये मिल रहे हैं। कांग्रेस शासित राज्यों में ये योजनाएं क्यों नहीं लागू हो रही और वहाँ क्यों लोगों को लाभ नहीं पहुँचाया जा रहा है? इसलिए कहीं ना कहीं आज आप अगर मतदाता की चिंता करेंगे, आज उनके लिए काम करेंगे तो वो आपके साथ खड़ा रहेगा। वो जमाने गए जब हवा हवाई बातों से सिर्फ बोल बचन से काम चल जाता। 70 साल तक कांग्रेस पार्टी सिर्फ देश में गरीबी हटाने के नारे को लेकर चुनाव लड़ती रही और कहीं ना कहीं उसको वो सफल होती रही। पर आज मतदाता बहुत जागरूक है, उसको पता है कि कौन उसके लिए काम करता है और कौन उसके लिए काम कर रहा है, इसलिए परिणाम हमारे पक्ष में।
राकेश जी, लेकिन बागरी परिवार की हम बात करें रेगांव में तो एक अच्छा होल्ट माना जाता था। जुगल किशोर बागरी आपके 5 बार के वहाँ से विधायक रहे हैं, लेकिन वही बागरी परिवार को जब आपने टिकट दिया तो इस बार काफ़ी ज़्यादा पीछे चल रही हैं बागरी परिवार की सदस्य और आपकी प्रत्याशी।
देखिए, नेक टू नेक सुबह से चुनाव जब देख रहा हूं मैं, लगातार सुबह से 8 बजे से चैनलों पर बैठा हूं और जब से मतदान गणना शुरू हुई है उस समय से, तो पहले तो चारों सीटों पे भाजपा आगे चल रही थी, अब थोड़े से वोटों से हम वहां पे रेगांव में पीछे चल रहे हैं। मुझे लगता है कि अंतिम परिणाम भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आएंगे।
लेकिन 2.75 लाख का आंकड़ा था नंदू भैया का लोकसभा में, इस बार घट के वो 50-60 तक आ गया है, अभी तक इतनी ही लीड चल रही है।
उपचुनाव में आपने देखा कि थोड़ा सा मतदान का प्रतिशत कम हुआ था। मेन जब चुनाव हुए थे उस समय आप देखें मतदान का प्रतिशत और अब उपचुनाव में मतदान के प्रतिशत में वो कहीं ना कहीं आप कोरोना काल की बात करें तो पूरे हिंदुस्तान उससे पीड़ित है, इसलिए कहीं आप ये कहें कि यहाँ कम वोट मिले वहाँ कम वोट, भारतीय जनता पार्टी जीती। और नंदू भैया एक बड़े नेता थे मध्य प्रदेश के और उनको कितना प्यार करती थी जनता ये किसी से छुपा नहीं। आप भी प्रचार में गए होंगे तो हर व्यक्ति नंदू भैया को याद कर रहा था। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार वहाँ इतने वोटों से जीत रहे हैं, ये कहीं ना कहीं हमारी सरकार की सफलता है।
सत्ता का सेमीफाइनलिस्ट पूरे चुनाव को माना जा रहा था। 2023 में मध्य प्रदेश में चुनाव होना है, तो ये माना जाए अब BJP कॉन्फिडेंस में है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी लगातार जनता के लिए काम करती है।
बिल्कुल, राकेश भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, अलीराजपुर में वो मौजूद हैं। राकेश,
आज एक सीट पे चुनाव हो चाहे पार्षद का।
भाजपा के लिए फेवर में समीकरण दिखाई दिए, अब कांग्रेस पार्टी की किस तरीके से रिएक्शन?
जी, अभी मैं वर्तमान में कांग्रेस पार्टी के जो प्रत्याशी थे जोबट विधानसभा में, उनके घर पे खड़ा हूं। अब उन्हीं से हम बात करेंगे महेश पटेल से कि आखिर में कांग्रेस पार्टी की हार का कारण क्या रहा, किस प्रकार से कांग्रेस पार्टी हारी और मुख्य वजह क्या रही।
सबसे पहले तो मैं जोबट की मतदाताओं को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, जिन्होंने मुझे करीब 62,000 वोट कांग्रेस को मिले। मैं सबसे पहले जोबट की जनता का आभार मानता हूं। और जो मेरी जो 6000 से हार हुई है, जो कि प्रशासन, शासन और पूरे भारतीय जनता पार्टी के नेता द्वारा कुछ क्षेत्रों में 50-50, 100-100 फर्जी वोट डाल के, जो कि 8 से 10 हजार वोट फर्जी डाले थे, इसके कारण यह कांग्रेस की हार हुई है। और कुछ ऐसा भी लगा कि मुझे कांग्रेस की अंदरूनी बड़े नेताओं द्वारा भी हराया गया।
जी, जो दीपक भूरिया ने लगातार बगावत की थी और साथ ही कांतिलाल भूरिया, विक्रांत भूरिया, इनकी जो कार्यशैली वो किस प्रकार से रही, आपको सपोर्ट किया नहीं किया, ये बताइए।
कार्यशैली मैंने अभी बता दिया, कुछ बड़े नेताओं का भी हाथ हो सकता है उसमें।
जी, और जी
मतलब हार जीत तो कांग्रेस हारी नहीं, यहाँ पे मतलब अंदरूनी और भारतीय जनता पार्टी और प्रशासन ने।
बिल्कुल, हमारे साथ दुर्गेश भी जुड़ गए हैं इस वक्त, उनके पास चलेंगे। दुर्गेश, क्या अपडेट आपके पास?
बिल्कुल, देखिए मध्य प्रदेश में जब 3 विधानसभा चुनाव में उपचुनाव हो रहे थे तो रैगांव विधानसभा सीट जो है वो BJP के लिए प्रतिष्ठा का सवाल थी, क्योंकि BJP रैगांव विधानसभा क्षेत्र का किला माना जाता था, लेकिन इस बार उसे ढा दिया गया है। और इस वक्त मेरे साथ पूर्व मंत्री लखन घनघोरिया जी मौजूद हैं, जो इस पूरे उपचुनाव के प्रभारी भी थे, जिन्होंने लगातार रैगांव जाकर वहां पर मैनेजमेंट संभाला और जितना प्रचार प्रसार था सब उनके हाथों में था। मेरे साथ लखन जी हैं। सर, पहले तो बधाई आपको कि रैगांव विधानसभा क्षेत्र में एक अच्छी जीत हासिल की है, खासकर क्योंकि BJP का किला माना जाता था। किस तरीके से आपने पूरी व्यवस्था वहां पर देखी और क्या कमी वहां देखी जो जनता कांग्रेस को चुनी है?
कांग्रेस का एक एक कार्यकर्ता एक रूपता के साथ चुनाव लड़ा, बड़े नेता से लेके छोटा कार्यकर्ता तक, और बड़ी ईमानदारी और निष्ठा के साथ चुनाव लड़ा। और ये कहें कि ये पूरी जीत का श्रेय यदि किसी को जाता है तो सतना जिले के कांग्रेस के एक एक कार्यकर्ता को जाता है, जिनने कहीं ये आभास नहीं होने दिया कि कांग्रेस में कहीं बिखराव है। हम अपनी एक रूपता एकजुटता के कारण आम जनमानस को ये समझाने में सफल हो गए कि बढ़ती महंगाई नाकामी का दोषी कौन है। हम आम जनमानस को ये समझाने में सफल हो गए कि विकास का नाम का ढोंग करते हैं, प्रपंच रचते हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी, रैगांव क्षेत्र में लगभग 7 बार से जहां ये जीत रहे हैं वहां विकास नाम की चीज नहीं है, बुनियादी सुविधाएं नहीं है। और मुख्यमंत्री जी की खुद की सभाओं में खुद की घोषणाओं से जनमानस ने समझ लिया था कि मुख्यमंत्री जी एक बार नहीं, 4 चुनाव में एक ही घोषणा करते आए कि रैगांव में हम कॉलेज खोलेंगे। 4 चुनाव मतलब 20 साल। 20 साल पहले जो बच्चा पैदा हुआ वो 20 साल के लगभग, वो 20 साल में पीजी कर लेता है, लेकिन कॉलेज नदारत है। वहाँ कॉलेज की ज़मीन आवंटित नहीं हुई, कॉलेज का कोई भी प्रकार का भूमि से लेके एक पत्थर नहीं रखा गया। और मुख्यमंत्री जी वहाँ खड़े होकर घोषणा करते थे कि जो रैगांव में कॉलेज खुलेगा उसका नाम जुगल किशोर बागरी जी के नाम पर रखा जाएगा, जिसका और छोर नहीं। वो बातें वहाँ जाके वो कर रहे थे। सड़कें हैं नहीं, विकास नाम के बार बार ये कहते आए, लगभग 17-18 साल से मुख्यमंत्री जी कहते आए कि वहाँ की पानी की समस्या से लोगों को निजात दिलाएंगे। बरगी की दाईं तट नहर से वहाँ पानी पहुँचना था।
लेकिन कहीं ना कहीं बुनियादी जो मुद्दे थे वहां पर छा रहे हैं। लेकिन इस पूरे चुनाव प्रचार में देखा कि व्यक्तिगत आरोप प्रत्यारोप भी बहुत जमकर लगाए गए हैं। क्या उसका असर भी कुछ हद तक जनता पर पड़ा या केवल विकास ही मुद्दा था?
विकास सबसे बड़ा मुद्दा था, महंगाई सबसे बड़ा मुद्दा था, नौजवानों को अपने भविष्य की चिंता थी, बेरोजगारी, ये सबसे बड़ा मुद्दा था। जहाँ तक के आरोप प्रत्यारोप की बात है तो मुख्य सीधा सा है कि वहाँ भारतीय जनता पार्टी के लोग खुद ऐसा आचरण करते रहे, बगैर कोई आरोप लगाए उनके आचरण ही सिद्ध कर देते थे और वो ही उनकी सफाई देते थे। कांग्रेस तो यहाँ कहीं पिक्चर में नहीं थी।
बिल्कुल। दूसरा बड़ा सवाल रहेगा कि क्या जो महंगाई आप मुद्दा बोल रहे हैं, विकास का मुद्दा बोल रहे हैं, ये पृथ्वीपुर जोबट में क्यों नजर नहीं आया? वहां पर जो है BJP की अच्छी जीत हुई है, खंडवा लोकसभा चुनाव में अच्छी जीत हुई है, रैगांव ठीक है प्लस गई है कांग्रेस के, लेकिन क्या वहां पर कुछ कमी रह गई कांग्रेस की तरफ से?
खंडवा, पृथ्वीपुर, जोबट, ये दोनों अपन यदि देख लें तो खंडवा एक परंपरागत नंदू भैया की सीट थी। यदि नंदू भैया की जीत का अंतर हम देखें और आज के परिवेश में अंतर देखें, और स्पष्ट रूप से जो कांग्रेस का बिखराव था, एक विधायक हमारा छोड़ के गया, उन तमाम स्थितियों को देखें तो हम ये नहीं कह रहे कि हम संतुष्ट हो जाएंगे, लेकिन इतने के बाद यदि मार्जिन इतना कम हो रहा है तो कहीं ना कहीं BJP के खिलाफ जनता में आक्रोश तो है, पहली चीज। दूसरी चीज, रैगांव महत्वपूर्ण इसलिए थी कि रैगांव में 7 बार से कांग्रेस हार रही थी और BJP के नेताओं को दम्भ था कि रैगांव उनसे कोई छीन नहीं सकता।
ये दम्भ था, ये उनका पूरे चुनाव के प्रचार के दौरान, और जहां मुख्यमंत्री खुद 8-10 सभा लिए हों, जहां रोक रोक के घरों में खाना खाए हों, वहां के ये हालात हों, तो ये उन सब के लिए चिंता का विषय तो है।
बेशक चुनाव जो परिणाम निकले हैं वो बहुत हद तक कांग्रेस के हक में नहीं गए हैं, लेकिन एक सीट पर जीत पाना क्या कांग्रेस कार्यकर्ताओं या बाकी पदाधिकारियों में जान फूंक पाएगा? क्योंकि अभी लक्ष्य 2023 का है, वो ज्यादा बड़ा लक्ष्य है।
देखिए, दोनों चीज़ों में बहुत अंतर है। उपचुनाव सरकार लड़ती है, सरकार की पूरी मशीनरी लड़ती है, एक एक मंत्री उनके सरकार के जितने सिस्टम हैं तमाम चुनाव में झोंक दिए जाते हैं और चुनाव परिणाम को प्रभावित किया जाता है उपचुनाव में।
तो दुर्गेश, सवाल तो यह है कि क्या फिर कांग्रेस पार्टी इसे कमलनाथ की या अपने लीडर्स की हार नहीं मानती है?
और ये लंबे समय से सब देख रहे हैं, लंबे समय से सब
पृथ्वीपुर जोबट है, ये जो हार है, क्या इसमें कांग्रेस के बड़े लीडर या यूं कहें कि कमलनाथ जी की हार कहीं नजर आती है आपको? क्योंकि मेहनत तो उन सीटों पर भी बराबर करी थी।
को जहां तक सवाल इस बात का उठता है कि पिछला दौर हम देखें तो चुनी हुई सरकार जब खरीद सकते हैं लोग, है ना, तो चुनाव को लूट भी सकते हैं और चुनाव को खरीद भी सकते हैं। सरकारी तंत्र में वो ताकत होती है और सरकारी तंत्र ने वो किया। कमलनाथ जी के नेतृत्व में बहुत अच्छे से हम चुनाव लड़े और कमलनाथ जी के नेतृत्व में हम 2023 में सरकार बनाएंगे ये भी तय है, पर आम चुनाव होगा, उपचुनाव नहीं होगा, जहां पूरी सरकार को झोंका जाता है।
बिल्कुल, तो देखिए ये पूर्व मंत्री लखन घनघोरिया है जिनका साफ तौर पर कहना है कि भले ही एक सीट पर कांग्रेस जीती हो, लेकिन पूरी उम्मीद है कि 2023 में पूरी दम के साथ मैदान पर उतरेगी, बशर्ते BJP सरकारी तंत्र का उपयोग न करे। लोकेन्द्र।
बिल्कुल, आप बने रहिए हमारे साथ। हमारे साथ जितेंद्र भी जुड़े हुए हैं। जितेंद्र, अब हार हो गई है लेकिन कांग्रेस नेता स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है।
बिल्कुल, देखिए कहीं ना कहीं स्वीकार तो करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए हार हुई है और हार कोई आसानी तरीके से नहीं हुई है, कोई इतनी वैसी हार नहीं हुई है कि जिसको लेकर कहा जा सके। अगर दो दो भी बराबर होती तो माना जा सकता था कि कहीं ना कहीं जनता में भी आक्रोश है, जनता साथ है कांग्रेस के। लेकिन आप देखिए कि जो हार है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस को सहन करनी पड़ी है। रेगांव की भी अगर हम बात करें तो देखिए रेगांव में जो एक आंकड़ा निकल कर आएगा वो आंकड़ा इतना लंबा नहीं होगा, इतना बड़ा आंकड़ा नहीं होगा। तो ऐसे में यहाँ पर ये कहना गलत नहीं होगा कि कहीं ना कहीं जो कांग्रेस की जो हार है वो कहीं ना कहीं जो नेतृत्व ने इस बार अपने प्रत्याशियों के चयन में गलती की है उसका खामियाजा कहीं ना कहीं भुगतना पड़ रहा है। हम बात करें अगर रेगांव की बात करें, हम जोबट की बात करें, हम इसके अलावा अगर हम बात करें खंडवा की बात करें, तो आपको सभी सीटों पर आप देखेंगे कि आपको पृथ्वीपुर की बात करें, अलग अलग तरीके के जो अब से कुछ दिनों तक पहले तक जैसे ही जब चुनाव हुए थे, जब यानी कि मतदान हुआ था उसके बाद जिस प्रकार से कयास लगाए गए थे, वो सारे कयास, वो सारे सियासी पंडितों के दाव पे सब फेल होते हुए नजर आए और किस तरह से पाला पलटा है ये किसी ने नहीं सोचा था। और जाहिर सी बात है कि अब ये भी कहना गलत नहीं है क्योंकि मध्य प्रदेश में अभी नगर निगम चुनाव, पंचायत चुनाव ये सब पेंडिंग पड़े थे और भारतीय जनता पार्टी इन्हीं सब चीज़ों का इंतजार कर रही थी कि आखिर जो फीडबैक है वो क्या निकल कर आता है, जो उसको उपचुनाव ने बता दिया है कि कहीं ना कहीं जो जनता है वो अभी भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है। तो अब ऐसे में ये भी माना जा सकता है कि नगर निगम चुनाव की आस में बैठे तमाम जो लोग थे, अब ये चुनाव भी मध्य प्रदेश में जल्द ही हो सकते हैं। पंचायत चुनाव की भी जो आचार संहिता है वो भी लग सकती है और जो पेंडिंग पड़े चुनाव है वो भी हो सकते हैं।
जितेंद्र, एक सवाल तो ये भी है ना कि कांग्रेस बार बार ये कहती थी कि BJP में भी बहुत कुछ स्टेक पर है, बहुत कुछ बदल सकता है अगर इस चुनाव में BJP हार जाती है, तो यहां से क्या इस सरकार को, इस संगठन को और ज्यादा कॉन्फिडेंस मिलने वाला है अगले 2 सालों के लिए, 2023 तक के लिए?
और उसके बाद 2023 का जो चुनाव है मध्य प्रदेश में विधानसभा का, वो तो होना ही है। तो उसके पहले बिल्कुल देखिए, क्योंकि जितने भी उपचुनाव हुए हैं उस उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पूरी तैयारी के साथ काम किया और उस पूरी तैयारी के साथ जीत भी हासिल की है। हालांकि इसके पहले जब एक उपचुनाव हुआ था उस दौरान राहुल लोधी को हार का सामना करना जरूर पड़ा था, लेकिन BJP ने बता दिया कि BJP अगर एक कदम पीछे चलती है तो वो इसलिए पीछे होती है ताकि वो एक छलांग लगा सके और इस चुनाव के माध्यम से उसने बता दिया कि वो छलांग लगाने में अभी भी माहिर है। और यही वजह है कि अब एक बार फिर से जो संगठन है 2 साल के लिए माना जा सकता है कि BJP का एक बार फिर से मजबूत हो गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, BJP के प्रदेश अध्यक्ष BD Sharma और पूरी कैबिनेट और विधायक एक बार फिर मजबूती के साथ पार्टी का जो नेतृत्व है वो करेंगे और आगामी जो चुनाव है उसकी तैयारियां करेंगे। और देखिए, अब इसके बाद जो चुनाव होंगे, मैं आपको बता दूं कि पंचायत चुनाव के साथ साथ नगर निगम चुनाव भी मध्य प्रदेश में जल्द ही होंगे और उसके साथ ही BJP ये भी पता लगाएगी कि नगर निगम में उसकी स्थिति क्या है, क्योंकि देखिए नगर निगम का जो चुनाव होगा वो जनता के बीच से होता है, जनता तक पहुंचता है। तो ऐसे में BJP ये भी स्थिति का पता लगाएगी उन चुनाव के माध्यम से कि 2023 की स्थिति और क्या हो सकती है। तो यहाँ पर BJP के सामने भी 2 चुनाव और पड़े हैं। तो ऐसे में यह भी माना जा सकता है कि जिस प्रकार से आपने देखा था कि जब 27 चुनाव हुए थे, उपचुनाव हुए थे मध्य प्रदेश में, उसमें भी भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की थी। इसके बाद अभी जो 4 सीटों पर चुनाव हुए थे उसमें से BJP ने 3 सीटों पर जीत हासिल की है और ऐसी सीटें जिसके बारे में सोचा ही नहीं जा रहा था, पृथ्वीपुर सबसे बड़ा उदाहरण है। तो जाहिर सी बात है कि भारतीय जनता पार्टी का पूरा संगठन एक बार फिर से कॉन्फिडेंस में है, मजबूती के साथ मध्य प्रदेश में खड़ा है और आगामी चुनाव के लिए भी तैयार है।
बिल्कुल, सुधीर हमारे साथ पृथ्वीपुर से जुड़े हुए हैं। सुधीर, इस चुनाव में भी इस मुद्दे को बहुत उछाला गया कि बाहरी प्रत्याशी हैं, खासकर 2 सीट पर, और उसमें से पृथ्वीपुर एक थी जिसमें शिशुपाल यादव ने जीत दर्ज कर ली है, तो ये बाहरी वाला मुद्दा ज्यादा मैटर नहीं करता, एक बार फिर से साबित हो गया।
जी बिल्कुल, जिस प्रकार से शिशुपाल यादव यहाँ पर रह के काम कर रहे थे, 2012 में शिशुपाल यादव यहाँ आए थे और सपा की जो टिकट है उस पर वो चुनाव भी पिछली बार लड़े थे, लेकिन 2012 से वो सपा पार्टी में रहकर जनता के बीच में काम कर रहे थे और लगातार वो काम करते जा रहे थे। और पिछले जो उपचुनाव है उसमें वो कुछ ही अंतराल से विजेंद्र सिंह जो कांग्रेस के नेता थे उनसे हारे थे, तो उसको देखते हुए वो फिर उन्होंने भाजपा की सदस्यता ग्रहण की थी और इसके बाद वो भाजपा में भी काफ़ी।
चलिए एक अपडेट दे दें इस वक्त दर्शकों को, 2 जगह से तो अच्छी खबर आई BJP के लिए, लेकिन तीसरी रैगांव में कांग्रेस की जो बढ़त है वो अब जीत में तब्दील हो गई है और यहां से प्रतिमा बागरी हार गई हैं इस चुनाव को। कल्पना वर्मा जो कि कांग्रेस पार्टी से थी, उन्होंने इस चुनाव को जीत लिया है। जुगल किशोर बागरी के निधन के बाद ये सीट खाली हुई थी। 5 बार विधायक रहे, लंबे समय तक विधायक थे और फिलहाल कांग्रेस पार्टी ने इस सीट पर जीत दर्ज कर ली है। तो रैगांव में कांग्रेस पार्टी के लिए अच्छा रिजल्ट सामने आया, क्योंकि ये सीट BJP के लिए काफी मजबूत मानी जा रही थी, लेकिन यहां पर हुआ ये कि हर बार चुनाव त्रिकोणीय होता था और इस बार बसपा की मौजूदगी ना रहने से कहीं ना कहीं नुकसान हुआ। जितेंद्र, बीएसपी का ना होना रैगांव में नुकसान दे गया क्या BJP को?
बिल्कुल, देखिए बीएसपी का ना होना ही कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को यहाँ पर नुकसान देके गया है, क्योंकि आपने पहले भी देखा होगा कि 35 साल से भारतीय जनता पार्टी के पास ये सीट थी और जब भी रैगांव में चुनाव होता था उस दौरान BJP, बीएसपी और कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़ा करती थी, जिसमें जो शेड्यूल कास्ट के वोटर्स होते थे उनका समर्थन बीएसपी के पास रहता था और यहाँ पर अगर हम ब्राह्मण वर्ग या फिर उच्च वर्ग की बात करें तो वो BJP के पास चले जाता था। तो ऐसे में जो वोट बैंक था वो तीनों जगह बढ़ जाता था। लेकिन इस बार बीएसपी ने अपने कैंडिडेट को यहाँ पर नहीं खड़ा करा, कहीं ना कहीं उसी का जो फायदा है वो कांग्रेस को यहाँ पर मिला है, क्योंकि बीएसपी का जो वोटर्स था वो कांग्रेस के साथ आ गया और यही वजह रही है कि कांग्रेस की कल्पना वर्मा ने अब जीत हासिल की है। एक 35 साल का जो मृतक था उसको कहीं ना कहीं कांग्रेस की इस प्रत्याशी ने तोड़ा है, कल्पना वर्मा ने। 35 साल से भारतीय जनता पार्टी का रेगांव।
बिल्कुल, आप दोनों बने रहिए, तमाम अपडेट आपसे आगे भी लेंगे। फिलहाल यहां पर छोटे से ब्रेक के लिए रुकना है, जल्द वापस लौटेंगे।
नमस्कार, मैं हूं शीनम शर्मा। स्वागत है इस बुलेटिन में आपका। और सबसे पहले बुलेटिन में बात रैगांव की करेंगे, जहां पर BJP को हार नसीब हुई है। प्रतिमा बागरी को कांग्रेस के प्रत्याशी ने हरा दिया है। कल्पना वर्मा ने प्रतिमा बागरी को हरा दिया है। ये बड़ी खबर आपको बता दें, दो सीटों पर BJP ने कब्जा किया है, लेकिन रैगांव में BJP हार गई है। BJP के प्रत्याशी प्रतिमा बागरी हार गई हैं। खंडवा सीट पर कड़ी टक्कर है। पृथ्वीपुर और जोबट में BJP ने जीत हासिल कर ली है। BJP के प्रत्याशी जीत गए हैं और रैगांव से प्रतिमा बागरी को कल्पना वर्मा ने हरा दिया है। इसके साथ ही आपको जानकारी दे दें, 12,000 से ज्यादा वोट हैं जिससे BJP की प्रत्याशी यहां पर हार गई हैं। जितेंद्र हमारे साथ ज्यादा जानकारी के लिए जुड़े हुए हैं। जितेंद्र, दो सीटों पर तो BJP ने कब्जा कर लिया, लेकिन रैगांव जहां पर इतना बड़ा रिकॉर्ड BJP के नाम था, वो कहीं ना कहीं कांग्रेस ने तोड़ दिया है।
बिल्कुल, देखिए 35 साल से ये जो सीट थी रेगांव की वो भारतीय जनता पार्टी के पास थी। 5 बार से जुगल किशोर बागरी यहाँ से विधायक थे और ऐसे में इस सीट पर कांग्रेस का कब्जा कर लेना अपने आप में कहीं ना कहीं BJP के लिए भी ये चिंता का विषय है और कहीं ना कहीं मंथन का विषय है। हालांकि देखिए यहाँ का जो समीकरण था, यहाँ का जो गणित था वो काफ़ी अलग था, जो इस बार नहीं हो, वैसा गणित यहाँ पर वैसा समीकरण यहाँ पर नहीं बना, क्योंकि यहाँ पर हमेशा से ये देखा गया था कि बॉर्डर होने के चलते यहाँ पर बीएसपी का भी जो एक सपोर्ट था वो काफ़ी ज़्यादा मिलता था और बीएसपी का जो कैंडिडेट खड़ा होता था उसके बाद यहाँ पर त्रिकोणीय मुकाबला होता था और उस त्रिकोणीय मुकाबले का फ़ायदा कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को मिलता था। लेकिन इस बार रैगांव में यह हुआ कि सिर्फ BJP और कांग्रेस के बीच में ही मुकाबला हुआ, जिसमें जो बीएसपी का वोटर था वो कांग्रेस के पास चला गया और ऐसे में कांग्रेस की कल्पना वर्मा ने यहाँ से जीत हासिल कर ली है। लेकिन फिर भी चिंता का विषय है कि अगर 35 साल में यहाँ पर त्रिकोणीय मुकाबला होता था और अगर दो पक्षीय मुकाबले में BJP हार रही है तो कहीं ना कहीं BJP को अपने नेताओं को मजबूत करना पड़ेगा, इस क्षेत्र से पार्टी के कार्यकर्ताओं को यहाँ पर अपडेट करना पड़ेगा और ऐसी क्या पार्टी की नीति रीति है जो जनता तक नहीं पहुंच पाई उस पर फोकस करना पड़ेगा। हालांकि BJP के लिए खुशी की बात भी यह है कि दो सीटों पर और उन सीटों पर जिस पर लगातार ये माना जा रहा था कि कांग्रेस ही जीत दर्ज कराएगी क्योंकि कांग्रेस के पास ये सीट थी, उन दोनों सीटों को BJP ने यहाँ से छीन लिया है। पृथ्वीपुर जो कि पूर्व मंत्री रहे मध्य प्रदेश के बृजेंद्र सिंह राठौर की सीट थी, उनके निधन के बाद उनके पुत्र नितेंद्र सिंह राठौर को यहाँ से BJP ने टिकट दिया था, लेकिन यहाँ से BJP के शिशुपाल यादव ने जीत दर्ज कराई है।
जी
तो वहीं जोबट में सुलोचना वर्मा, कलावती भूरिया कांग्रेस के पास ये सीट थी, लेकिन यहाँ पर भी अब सुलोचना वर्मा ने अपनी जीत दर्ज कराई।
ठीक है,
तो देखिए यहाँ पर कहीं ना कहीं रैगांव में BJP को मंथन करने की बिल्कुल आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन इन दो सीटों
ठीक है, पृथ्वीपुर की भी बात कर लेते हैं। आप चारों सीटों की बात कर रहे हैं जितेंद्र, पृथ्वीपुर से हमारे साथ सुधीर जुड़ गए हैं और साथ ही हमारे साथ रैगांव से जुड़ गए हैं हमारे संवाददाता दुर्गेश। दुर्गेश, आपके पास आते हुए रैगांव की हम बात करेंगे। रैगांव 35 साल का रिकॉर्ड था यहाँ पर BJP का, लेकिन कांग्रेस ने इस रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। BJP की सीट तो कांग्रेस ने हथिया ली, लेकिन अपनी जो सीटें थी वो नहीं बचा पाई और बाकी दो जगह पर अभी हम कह सकते हैं कि BJP ने जो जीत हासिल की है वो कांग्रेस को भारी पड़ी है। लेकिन रैगांव की बात करें, क्या बड़ी वजह लगती है यहाँ पर BJP की हार के पीछे?
बिल्कुल देखिए, कांग्रेस के लिए कहना गलत नहीं होगा कि किसी सीट पर खुशी, किसी सीट पर गम। रैगांव विधानसभा क्षेत्र को लेकर कांग्रेस ने जो वहां का BJP का किला ढाया है, ये एक बड़ी जीत कांग्रेस की कहेंगे और यही कांग्रेस के लिए जान फूंकने वाली जीत रहेगी, क्योंकि पूरे तीनों विधानसभा सीटों के उपचुनाव पर यदि हम नजर डालें तो रैगांव एकमात्र ऐसी विधानसभा सीट थी जो सबसे ज्यादा मजबूत BJP के लिए मानी जा रही थी, क्योंकि 1993 से यहां पर कांग्रेस ने खाता नहीं खोला था। 1977 को इस विधानसभा सीट का गठन हुआ था और दो बार ऐसा रहा जब दूसरी पार्टी वहां पर बनी और 1993 से जो BJP ने यहां पर अपना किला बनाना शुरू किया तो वो साल 2013 तक जारी रहा और 2013 में भी कांग्रेस ने खाता नहीं खोला था। वहां पर बीएसपी की उषा चौधरी ने जीत दर्ज की थी और उसके बाद 2018 में फिर BJP ने ही वहां अपना इतिहास दोहराया और जुगल किशोर बागरी ने चुनाव जीता था। तो ये सीट तो BJP अपनी कंफर्म मान के चल रही थी कि पृथ्वीपुर और जोबट को एक तरह से जो राजनीतिक गलियारों में चर्चा थी तो वो पृथ्वीपुर और जोबट को कमजोर मान रहे थे, लेकिन रैगांव उनके लिए फुल कॉन्फिडेंस वाली सीट थी, लेकिन वो कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं ओवर कॉन्फिडेंस में तब्दील हो गया और वहां पर BJP को हार झेलनी पड़ी।
जी
देखिए, यदि हम हार की समीक्षा करेंगे तो कुछ बातें ऐसी हैं जो स्पष्ट तौर पर दिख रही थी कि ये BJP के नुकसान में जाएंगी, क्योंकि जुगल किशोर बागरी के निधन के बाद ये तय माना जा रहा था कि जुगल किशोर बागरी के ही किसी परिवार से किसी व्यक्ति को टिकट दी जाएगी, लेकिन BJP ने ऐसा नहीं किया। प्रतिमा बागरी को लेकर आई, जो दूसरी कैंडिडेट थे उनके परिवार से हटकर नहीं थे। तो एक तो BJP के लिए ये माइनस पॉइंट हो गया कि जो जुगल किशोर बागरी का परिवार था वो कहीं ना कहीं पार्टी से नाखुश था और उसने एक तरीके से अंतर्घात जिसे कह सकते हैं वो जरूर कहीं ना कहीं किया होगा।
बिल्कुल, जो सिंपैथी वोट यहाँ पर मिल सकता था यानी कि BJP को, वो नहीं मिल पाया।
दूसरी बात थी कि सतना जिले में मैहर विधानसभा सीट से आने वाले विधायक नारायण त्रिपाठी भी लगातार।
सुधीर भी जुड़े हैं हमारे साथ पृथ्वीपुर से, उनसे भी चर्चा कर लेते हैं पृथ्वीपुर को लेकर। पृथ्वीपुर में देखिए BJP ने जो जीत हासिल की, काफी मुश्किल ये सीट मानी जा रही थी BJP के लिए और कांग्रेस का गढ़ इसे कहा जाता है, कांग्रेस ही ज्यादातर बार इस सीट पर जीती है, लेकिन इस बार BJP ने ऐसी क्या स्ट्रेटेजी अपनाई कि यहां पर जो है BJP को जीत हासिल हुई।
जी बिल्कुल, BJP ने जिस तरीके से मेहनत की है और BJP पहले से निवाड़ी जिले के अंतर्गत पृथ्वीपुर विधान।
मैं आपके पास लौटूंगी, मुख्यमंत्री क्या कुछ कह रहे हैं सीधा सुनते हैं।
हमेशा अच्छा होता है, आप लगातार चुनाव में मेहनत करते हैं, फिर एक बार भारतीय जनता पार्टी चुनाव में जीत की तरफ है। 4 में से 3 सीटें भाजपा जीत रही है, 2 जीत गई है, एक जीत की तरफ है। कैसा लग रहा है आपको और आप क्या महसूस कर रहे हैं, क्योंकि आपको जीतने की आदत पड़ गई है लगातार?
ये जीत अलग सुख और आनंद और संतोष देने वाली है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि विधानसभा की दो ऐसी सीटें जिन पे कांग्रेस का परंपरागत सीट थी, कब्जा ही था। अपवाद स्वरूप 70 साल में एक बार हम जीते थे पृथ्वीपुर और दो बार हम जीते थे जोबट। जोबट तो पिछले साल 2019 में लोकसभा के चुनाव में हम लहर में भी हारे थे। और पूरी पट्टी में विशेषकर ट्राइबल बेल्ट में भारतीय जनता पार्टी को भारी नुकसान विधानसभा में भी हुआ था और लोकसभा में भी हुआ था। ऐसी सीट का जीत जाना अपने आप में चमत्कारी है और ये इस बात का प्रमाण और प्रतीक है कि आदिवासी भाई बहनों का विश्वास भारतीय जनता पार्टी में फिर से लौटा है। जोबट केवल जोबट नहीं, पूरा क्षेत्र है। पृथ्वीपुर में भी 15,000 से ज़्यादा वोटों से जीतना, जब हमने बैठक बुलाई और काम शुरू हम लोग कर रहे थे तो ऑब्जर्वेशन ये था कि वहाँ क्यों मेहनत की जाए, वहाँ तो जीतने का सवाल ही नहीं है। लेकिन हम लोगों ने रणनीति बनाई, मैंने जनदर्शन भी किया, वहाँ कार्यक्रम किए, जनदर्शन जोबट में भी हुआ था और परिणाम बहुत सुखद आए।
सुलोचना रावत को आप कांग्रेस से भाजपा में लाए, स्वाभाविक रूप से एक कैलकुलेटिव रिस्क था ये, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को तैयार भी करना था, और आज जो है वो जोबट भाजपा ने जीत ली। तो ये माना जाए कि शिवराज सिंह चौहान जो है वो जब रिस्क लेते हैं, जब जैसे उस समय सिंधिया के साथ लोग आए थे उनको भी आप जिता के लाए, फिर एक बार आप जो है वो कांग्रेस से BJP के में लेकर किसी को जिता के लाए, तो जब आप रिस्क लेते हो तो आपको उस समय पता होता है कि मैं जिता लाऊंगा इनको।
जो किया वो सोच समझ के किया। कई बार जोखिम तो उठाने पड़ते हैं, और जो जोखिम उठाते हैं वही सफलता भी पाते हैं। लेकिन हम लोगों ने जो सोचा था लगभग वैसा का वैसा, बल्कि उससे बेहतर परिणाम आया।
चुनाव में आपने पूरी मेहनत करी, आप इस बार रात्रि विश्राम भी करा, आप लगातार सभाएं करी, मतलब ये माना जाए कि 6-7 दिन तो आप भोपाल लौट कर ही नहीं आए, आते भी थे तो आप स्टेट से वापस दूसरी जगह चले जाते। तो ये जो चुनाव के जो परिणाम आए हैं, क्या ये माना जाए कि शुरू में जब चुनाव शुरू हुआ था तब ये माना जा रहा था कि पृथ्वीपुर और जोबट तो जीतना मुश्किल है, तो इसीलिए ये इतनी मेहनत की और आप परिणाम।
हर एक ये मानता था कि ये आप जीत नहीं सकते, काय को आप परिश्रम कर रहे हैं। लेकिन मुझे पूरा विश्वास था जन कल्याणकारी योजनाएं हमारी, कुछ नई चीज़ें जनता का कष्ट देख के जो हमने शुरू करने का फैसला किया, जनजाति भाई और बहनों के लिए हमने जो एक पूरा 15 सूत्री कार्यक्रम हम लोगों ने बनाए और जनता के बीच हम लेके गए, और पृथ्वीपुर में भी जन कल्याण के जो काम हमने सोचे, तय किए, विशेषकर मुख्यमंत्री भू आवासीय अधिकार योजना वो पृथ्वीपुर से ही निकली मेरी, और आके मैंने यहाँ तय कर दिया कि अब हर एक गरीब को हम प्लाट देंगे, रहने की ज़मीन का मालिक तो बनाएंगे जिसके पास रहने का घर नहीं। तो जनता का कष्ट देखते हैं, योजनाएं बनाते हैं, प्रयास करते हैं, सफलता मिलती है। लेकिन सचमुच में जब हम शुरू हुए थे तो मुझे भी विश्वास नहीं था कि ये 2 सीट हम जीत सकते हैं। चमत्कारिक परिणाम है।
कमलनाथ जो हैं वो लगातार आपकी चुनाव में आलोचना करते रहे, पहले भी ये सब चलता आ रहा है। कांग्रेस लगातार देखा जाए तो पिछले कई सालों से शिवराज सिंह चौहान को निशाने पर रखती है और आपका चुनाव परिणाम उसका जवाब देते हैं। क्या एक बार फिर ये माना जाए कांग्रेस की क्या स्थिति मध्य प्रदेश में आप देख रहे हैं?
हम तो काम करके जवाब देते हैं, वो हमको गाली देते हैं। पहले वो कह रहे थे चारों सीट जीत रहे हैं, शिवराज सिंह हार के भय से ऐसा बोल रहे हैं, और अब कह रहे हैं कि वो ईवीएम पे गड़बड़ कर दी। तो अब कांग्रेस को मेरी सलाह ये है कि वो वास्तविकता को समझें। शिवराज पे आरोप लगाने से क्या होगा? दिन और रात केवल मुझे कोसते रहने से कांग्रेस का भला नहीं होगा।
15 तारीख को प्रधानमंत्री जी भोपाल आ रहे हैं, ट्राइबल्स का एक कार्यक्रम होने वाला है, आपने आज निरीक्षण भी करा, तो ट्राइबल्स के लिए आगे क्या खाका है आपका?
उनके कल्याण का और समाज के हर वर्ग के कल्याण का। एक बात मैं कहना चाहूँगा अंत में, सामाजिक न्याय लेकिन सामाजिक समरसता के साथ। हमने सामान्य वर्ग के लिए सामान्य वर्ग कल्याण आयोग बनाया, हमने पिछड़े वर्ग के लिए पिछड़ा वर्ग कल्याण आयोग बनाया, अनुसूचित जनजाति आयोग, अनुसूचित जाति आयोग और विभिन्न योजनाएं सबके कल्याण के लिए है। अब ये तीनों सीटें आशीर्वाद स्वरूप जो जनता ने दी है वो प्रधानमंत्री जी को हम लोग भेंट करेंगे। और प्रधानमंत्री जी के प्रति मध्य प्रदेश की जनता के मन में जो प्रेम है, स्नेह है, विश्वास और श्रद्धा है, उसका भी ये प्रकटीकरण हुआ है।
तो ये थे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, जिनका साफ कहना है कि ये जीत दिल्ली सरकार की और मध्य प्रदेश सरकार के कामों की जीत है। साथ ही उनका ये भी कहना है कि हम जनता में और काम में भी भरोसा करते हैं और इसीलिए परिणाम हमको दिखाई देते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट हिमांशु के साथ नितेंद्र शर्मा, न्यूज़ स्टेट भोपाल।
तो देखिए, मुख्यमंत्री को एक्सक्लूसिव आप सुन रहे थे और हमारे साथ सुधीर भी पृथ्वीपुर से जुड़े हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। सुधीर, पृथ्वीपुर की आप बात कर रहे थे और बता रहे थे कि यहाँ पर इस सीट पर ऐसा कैसे फेरबदल हुआ, BJP के खाते में कैसे आई ये सीट और क्या स्ट्रेटेजी यहाँ पर BJP की काम कर गई।
जी बिल्कुल, जो बड़ी चुनौती थी BJP को यहाँ से पृथ्वीपुर विधानसभा सीट जीतना और उसके लिए सभी संगठन स्तर से मुख्यमंत्री ने तमाम प्रयास किए। निवाड़ी जिले में पृथ्वीपुर विधानसभा सीट आती है। निवाड़ी विधानसभा सीट पर BJP से विधायक अनिल जैन जी का कब्जा है, वो भी दिन रात लगे रहे। हमारे साथ अनिल जैन जी भी हैं, आइए उनसे बात करते हैं। बताएं, ये बड़ी चुनौतीपूर्ण बड़ी सफलता है विधानसभा सीट जीतना।
देखिए, चुनौती जो माननीय मुख्यमंत्री जी का भी मैं सुन रहा था कि मुख्यमंत्री जी ने भी आपके सामने कहा कि चुनौती कोई चीज़ नहीं होती है। हम लोगों ने तय कर लिया था, शुरू से ही मेरी रणनीति हो गई थी, भारतीय जनता पार्टी की रणनीति हो गई थी कि इस सीट को किसी न किसी तरह से जीतना है। और सच में हम लोगों ने जो मेहनत की, एक एक कार्यकर्ता ने जो मेहनत की, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जी ने जो मेहनत की, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान जी ने जो मेहनत की, उसका ही परिणाम, सुखद परिणाम आज है कि आज हम भारतीय जनता पार्टी 15,000 से भी अधिक मतों से पृथ्वीपुर हम जीतने जा रहे हैं। निवाड़ी जिला निश्चित रूप से छोटा जिला है, काम करने की संभावनाएं अधिक हैं। जनमानस में भारतीय जनता पार्टी के प्रति एक आस्था है, विश्वास है और लोगों ने तेजी के साथ भारतीय जनता पार्टी से जुड़ने का एक हम लोगों का आह्वान भी रहता है, जुड़ने का प्रयास किया। आज मेरे लिए तो बहुत सुखद है कि मुझे एक विधायक के रूप में सतपाल जी की एक जोड़ी के रूप में सतपाल जी भी जुड़ गए हैं, तो छोटे जिले की जो विकास की संभावनाएं थी आज करने का अवसर मिलेगा। मजबूती के साथ हम लोग निवाड़ी जिले को प्रदेश में नंबर 1 बनाने का हमारा एक जो परिकल्पना थी उसको साकार करने का अब समय आ गया, जब सतपाल जी हमारे रूप में विधायक के रूप में हमारे साथी बनकर विधानसभा में अपनी बात रखें।
चुनाव के दौरान कई आरोप प्रत्यारोप भी लगे और उन आरोप प्रत्यारोपों का असर क्या मानते हैं?
देखिए, आरोप प्रत्यारोप करना ही कांग्रेस का सिर्फ काम रह गया। इसी वजह से आज पूरे देश में आप देख रहे हैं कि कांग्रेस का सफाया होता जा रहा है। मध्य प्रदेश में भी धीरे धीरे उनका वोट प्रतिशत कम होता जा रहा है, उनके विधायक कम होते जा रहे हैं। उपचुनाव का जो रिजल्ट आप देख रहे हैं कि इस समय तेजी के साथ भारतीय जनता पार्टी में लोगों का जुड़ाव और एक जुड़ने का जो एक सिलसिला निरंतर लगा हुआ है, आज वही परिणाम है। आज मेरे लिए तो बहुत सुखद है कि आज सतपाल जी भारतीय जनता पार्टी से विधायक निर्वाचित होकर हमारे साथ जुड़ने का तो वो काम करेंगे, प्रदेश में भी एक अपना ऐसा नेतृत्व के साथ जुड़ने का काम करके एक जिले में जो संभावना थी वो करने का हम लोग तेजी के साथ काम करने जा रहे हैं। मेरे लिए बहुत सुखद है और मैं डॉक्टर साहब को भी बधाई देता हूँ, भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ता को भी बधाई देता हूँ और अपने नेतृत्व को भी धन्यवाद देता हूँ कि मेरी इस सीट में जिताने में उन्होंने जो अहम भूमिका निभाई है, निश्चित रूप से आज सुखद है।
जैसा कि सीएम ने कहा है कि 70 साल में पृथ्वीपुर विधानसभा दूसरी बार जीत रही है, भाजपा के खाते में जा रही है, तो क्या माने जो सीएम ने घोषणाएं की, विकास किया, उनको लेकर क्या जनता का जनता का मत आपके पक्ष में रहा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा जो घोषणा की और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी की जो घोषणाएं होती हैं वो जब अमली जामा पहनते हैं, जब लोगों को दिखता है कि वो जो बोलते हैं वो ही करते हैं, तभी तो ऐसे अंजाम आते हैं कि भारतीय जनता पार्टी विजय की ओर पताका फहराती है। कि निवाड़ी जिले का लोग भी काल्पनिक चर्चा किया करते थे कि निवाड़ी कभी जिला बन सकता, लेकिन उन्होंने अपना घोषणा की, अपने वायदे के मुताबिक निवाड़ी को जिला बनाए। जनता ने मुझे आशीर्वाद दिया। आज अनेकों घोषणाएं पृथ्वीपुर विधानसभा में भी हैं, जिनको करने के कुछ तो चुनाव के पूर्व वो काम तेजी से हो भी गए हैं और जो शेष काम है निश्चित रूप से शिशुपाल जी एक प्रत्याशी के रूप में आज विधायक बन के निर्वाचित हो रहे हैं, तो वो मुख्यमंत्री जी से वो जो तमाम घोषणाएं हैं वो करने का प्रयास करेंगे। और निश्चित मानिए कि शिवराज जी ने जब जब जो भी घोषणा की वो नीचे धरातल पर गई है, उसमें कहीं कोई शक या कहीं शंका करने की आवश्यकता नहीं।
तो ये थे निवाड़ी से भाजपा विधायक अनिल जैन जी, जो बता रहे हैं कि शिवराज सिंह चौहान ने जो विकास को लेकर यहाँ घोषणाएं की हैं, कहीं ना कहीं उन विकास की योजनाओं को लेकर जनता का मत भाजपा के पक्ष में रहा है और इसी को लेकर जनता ने जो अपना मत है वो भाजपा को दिया है और भाजपा के जो प्रत्याशी हैं डॉक्टर शिशुपाल यादव वो यहाँ से विजयी हुए हैं।
जी
पृथ्वीपुर विधानसभा सीट की अगर बात की जाए, शुरुआत में बड़ी ये थोड़ा सा टफ लग रहा था, चुनाव काफी पेचीदा लग रहा था, जैसा कि माना जा रहा था कि ये सिंपैथी की लहर चलेगी।
जी जी बिल्कुल, काफी टफ यहाँ पर BJP के लिए लग रहा था पृथ्वीपुर, लेकिन फिर भी BJP ने यहाँ पर जीत हासिल की है। या तो प्रचार काम कर गया या फिर स्ट्रेटेजी जो BJP ने यहाँ पर काम लाई वो जो है BJP के हक में काम कर गई। हमारे साथ दुर्गेश भी लगातार जुड़े हैं, जितेंद्र भी लगातार जुड़े हैं। जितेंद्र, अगर हम खंडवा लोकसभा की बात करें, अब आखिरी नतीजे आना उसी पर बाकी रह गया है और बाकी 3 सीटों को लेकर फैसला साफ हो चुका है कि जनता ने क्या जनादेश दिया है। लेकिन खंडवा की बात करें, लगभग यहाँ पर जो लीड, जितनी लीड से BJP आगे चल रही है, लगता नहीं कि कांग्रेस जो है किस तरीके से भी अपने फेवर में कर पाएगी नतीजे।
बिल्कुल, देखिए खंडवा में भी लगभग जीते BJP की जो जीत है उसको पक्का ही माना जाए इस समय, क्योंकि देखिए 50 से 60 हज़ार की जो लीड है वो एक काफ़ी बड़ी लीड होती है और इतना आसान नहीं है कि अब समय भी कम बचा है, राउंड भी काफ़ी खत्म होने वाले हैं और उस लीड को कवर किया जा सके, कवर किया भी जा सके तो मुश्किल से मुश्किल 10 से 12 हज़ार जो वोट हैं वो कांग्रेस के जो प्रत्याशी अर्जित कर सकेंगे, लेकिन इतने बड़े आंकड़े को शायद नहीं तोड़ पाएंगे। लेकिन देखिए खंडवा अगर हम लोकसभा की बात करें तो यहाँ पर आपको दो चीज़ें नजर आएंगी। चूँकि नंदी भैया की पैतृक सीट मानी जाती थी तो ऐसे में यहाँ से उन्होंने चुनाव तो जीता है BJP के प्रत्याशी ने, लेकिन कहीं ना कहीं जो मार्जिन है जीत का वो वर्तमान में कम नजर आ रहा है। जब नंदू भैया इस सीट से चुनाव लड़ा करते थे उस दौरान करीब 2.75 लाख तक का जो आंकड़ा था वो निकल कर जाता था और वर्तमान में आप देखिए कि वो आंकड़ा उतना नहीं पहुंच पा रहा है, लेकिन उससे भी काफ़ी कम हो चुका है। तो ये भी कहना गलत नहीं होगा कि कांग्रेस के प्रत्याशी ने और कांग्रेस ने यहाँ पर पुरजोर मेहनत की और उसका नतीजा ये निकला कि जीत तो नहीं पाए, लेकिन BJP का जो एक मार्जिन था उसको कहीं ना कहीं कम कर दिया। इसके पीछे भी दो कारण है। एक तो यही कि लगातार नंदू भैया के बेटे का जो विरोध हुआ था हर्ष चौहान का, तो ऐसे में पार्टी के अंदर भी कुछ नेताओं की अगर गुटबाजी है तो वो भी कही जा सकती है कि निकल कर आई हो कि जो BJP के कैंडिडेट के साथ इस तरह का हो, क्योंकि आपने देखा होगा शुरुआती दौर में BJP के जो कैंडिडेट थे उन्होंने दावा किया था कि वे नंदू भैया से भी ज़्यादा वोटों से जीत कर दिखाएंगे, लेकिन देखिए तख्ता पलटा, हालांकि जीत की ओर वो बढ़ चुके हैं, जीतने ही वाले हैं, कुछ देर के बाद घोषणा भी होने वाली है कि जो खंडवा से BJP के प्रत्याशी हैं वो जीत चुके हैं, लेकिन जो मार्जिन है वो कहीं ना कहीं कम हुआ है।
जी जी बिल्कुल, लेकिन आपका ये कहना है कि मार्जिन थोड़ा सा कम हो गया है, जितने वोटों से पहले जो है जीता करती थी BJP उतना मार्जिन इस बार नहीं देखने को मिल रहा है, ये आपका कहना है। हमारे साथ लगातार दुर्गेश भी जुड़े हुए हैं। दुर्गेश, रैगांव की हम बात करें, यहाँ पर प्रतिमा बागरी को हार का सामना करना पड़ा। BJP ने बाकी तीनों सीटों पर तो अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन यहाँ पर क्या लगता है क्या वो फैक्टर रहा? क्या बसपा के प्रत्याशी का चुनावी मैदान में ना होना एक फैक्टर हम माने कि इस वजह से भी वोट जो है वो कांग्रेस को गया और इस वजह से कांग्रेस के प्रत्याशी जीत हासिल किया?
बिल्कुल, देखिए एक बड़ा फैक्टर था, क्योंकि इस बार कांग्रेस जो है बसपा को एक तरीके से ये समझाने में कामयाब हो गई कि वो मैदान में ना उतरे, और यही वजह है कि जो सीधी फाइट रैगांव विधानसभा में हो गई थी वो केवल कांग्रेस और BJP के बीच में हो गई थी, क्योंकि इसके पहले जब जब भी बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी मैदान में उतरा है उसने बहुत सारे वोट अपनी तरफ से खींची है। क्योंकि इसका उदाहरण मैं बताऊं कि 2013 में तो उषा चौधरी जो बसपा से कैंडिडेट थी वो जीत गई थी, वो विधायक बनी थी, और उन्होंने किसको हराया था? जुगल किशोर बागरी के बेटे को हराया था। तो ये एक बड़ा फैक्टर वहां पर कहीं ना कहीं बीएसपी का था और इसीलिए कांग्रेस ने ये दांव खेला और बीएसपी को साधने में कामयाब रही और उसका परिणाम भी उसके पक्ष में गया।
जी
लेकिन इसके साथ साथ BJP के अंदरूनी कलह भी कहीं ना कहीं BJP को रैगांव विधानसभा क्षेत्र में हार का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि देखिए जैसा कि मैंने कहा कि जुगल किशोर बागरी के परिवार को टिकट नहीं मिली, पहली बात तो वो नाराजगी वहां पर साफ नजर आई रैगांव विधानसभा क्षेत्र में। दूसरी बात जो राजनीतिक गलियारों में चर्चा थी वो ये थी कि नारायण त्रिपाठी जो लगातार सरकार के खिलाफ भी कई मंचों पर बयानबाजी कर चुके हैं, खुलकर सरकार के खिलाफ बोलते हैं, वो भी कहीं ना कहीं BJP को वहां पर नुकसान उन्होंने पहुंचाया था, या उनके जो बयान थे वो कहीं ना कहीं वहां पर नेगेटिव साबित हुए BJP के लिए।
जी जी
तो ये कुछ फैक्टर ऐसे थे जो BJP को वहां पर हार की तरफ ले जा रहे थे, और ये बात कहीं ना कहीं BJP भी जानती थी, क्योंकि यही वजह थी कि जब सबसे ज़्यादा मजबूत विधानसभा सीट जिसे आप मान रहे थे उसके बावजूद भी खुद BJP के कई बड़े दिग्गज नेता वहां पर लगातार जनसभाएं करते रहे। खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी 8 से ज्यादा सभाएं वहां पर की थी, रात वहां पर गुजारी है रैगांव विधानसभा क्षेत्र में। तो ये तमाम जो बातें हैं वो कहीं ना कहीं ये बताती हैं कि BJP को भी ये लग रहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि हमको रैगांव विधानसभा क्षेत्र में कुछ कमजोर साबित हो जाए, और इसीलिए वो पूरी ताकत वहां पर लगा रही थी। लेकिन फिर भी जो परिणाम आना चाहिए था वो BJP के पक्ष में नहीं आया और फायदा कांग्रेस को हुआ।
बिल्कुल, पूरी ताकत BJP ने लगाई, लेकिन बावजूद इसके कांग्रेस की स्ट्रेटेजी यहां पर काम कर गई। अब बात हम तमाम विधानसभा क्षेत्रों की भी कर रही हूं और लोकसभा क्षेत्र खंडवा की भी हमने बात की, लेकिन जोबट की अगर जितेंद्र हम बात करें तो जोबट में जिस तरीके से BJP के प्रत्याशी ने जीत हासिल की, सुलोचना रावत को चुनावी मैदान में उतारना कहीं ना कहीं BJP का हम कह सकते हैं कि सबसे अच्छा एक कदम रहा कि चुनावी योद्धा के रूप में उन्हें चुनावी मैदान में उतारा, क्योंकि कांग्रेस से ही वो आए थे। अगर कांग्रेस उन्हें टिकट दे देती तो हम ये मान सकते हैं कि कांग्रेस के खाते में ये सीट चली जाती। तो BJP की जो यहाँ पर एक्सपेरिमेंट की नीति थी वो यहाँ पर काम कर गई।
बिल्कुल, देखिए जोबट में जो BJP ने एक एक्सपेरिमेंट किया है वाकई में वो कहीं ना कहीं काम किया है, क्योंकि देखिए हम भी जब जोबट गए थे वहाँ पर ग्राउंड रिपोर्टिंग की थी तो अलग तरह के जो नज़ारे थे वो यहाँ पर देखने को मिल रहे थे। सबसे पहली बात ये थी कि सुलोचना रावत के साथ फ़ायदा ये था कि वो लोकल थी, यानी कि जोबट विधानसभा से ही थी और एक महिला कैंडिडेट थी। तो ऐसे में सुलोचना रावत को यहाँ से फ़ायदा इसलिए भी मिला था कि वो पूर्व में भी विधायक बनती रही हैं कांग्रेस के समय पर। तो ऐसे में उस कैंडिडेट को टिकट ना देना कांग्रेस की तरफ से, उसकी कहीं ना कहीं उसको अवहेलना करना, और शायद यही वजह रही कि भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें मौका दिया, BJP में शामिल किया, टिकट दिया और उसके बाद पूरे संगठन के नेताओं के साथ साथ मंत्रियों को मैदान में उतार दिया। नतीजा सामने सबके है कि सुलोचना रावत ने यहाँ से चुनाव जीत लिया। वहीं महेश पटेल की बात करें तो देखिए महेश पटेल चूंकि जोबट के नहीं थे, जोबट के बाहर के थे, और इसके अलावा अगर हम बात करें तो महेश पटेल को लेकर लगातार जो भ्रांतियाँ थी वो अंदर ही फैली हुई थी, यानी कि कांग्रेस के अंदर की जो एंटी इनकम्बेंसी होती है वो कहीं ना कहीं महेश पटेल को भी यहाँ से ले डूबी है। और ये वजह रही कि सुलोचना रावत को जो फ़ायदा है वो काफ़ी ज़्यादा मिला है। सुलोचना रावत को अगर कांग्रेस टिकट दे देती और खंडवा सीट से भी अगर अरुण यादव को कांग्रेस टिकट दे देती तो शायद तस्वीर आज की कुछ और होती, लेकिन यहाँ पर गलती कहीं ना कहीं कांग्रेस के नेतृत्व ने की है सिर्फ प्रत्याशियों के चयन को लेकर, और यही वजह है कि कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा है।
जी
और आज जोबट BJP के पास है, इसके अलावा खंडवा BJP के पास आ रही है, और साथ ही साथ अगर हम बात करें पृथ्वीपुर, वो भी BJP के पास है। तो कहीं ना कहीं BJP ने अपने कैंडिडेटों को, जो अपने उम्मीदवार हैं उन्हें उतारा, और उम्मीदवार को उतारने के साथ साथ जिस प्रकार से फील्डिंग की है, जिस प्रकार से तैयारी की, उसका यही नतीजा निकल कर आया कि भारतीय जनता पार्टी के खेमे में सीटें आई हैं और भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव जीता है।
जी जी
जोबट की अगर हम बात करें, आदिवासी बाहुल इलाका है, आदिवासियों के लिए सरकार ने कई घोषणा की है। 15 तारीख को प्रधानमंत्री भी राजधानी भोपाल आ रहे हैं, जनजातीय जो कार्यक्रम है उसमें शिरकत करेंगे। तो ऐसे में उस बेल्ट पे आदिवासियों को अपनी ओर करना भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बहुत बड़ा प्रयास था कि आखिर कैसे वो
बिल्कुल, इन चीजों ने भी काफी इफेक्ट किया आदिवासी वोटर्स को, और आदिवासी वोटर्स को लुभाने के लिए जो तमाम चीजें की गई BJP की ओर से, वो भी कहीं ना कहीं आदिवासी वोटर्स को भा गई, हम ये भी कह सकते हैं। अच्छा सुधीर, पृथ्वीपुर की बात करें, आप पृथ्वीपुर में ही मौजूद हैं और BJP में जाहिर तौर पर BJP के खेमे में जश्न का माहौल है, किस तरह की तैयारी है अब आगे जश्न को लेकर, किसी तरीके की अनाउंसमेंट की गई हो, कोई जुलूस निकाला जाना हो, क्या कोई अपडेट?
जी बिल्कुल, हालांकि कोरोना की वजह से जश्न और इस पर पाबंदी जरूर लगाई है, लेकिन BJP नेताओं का यहां पहुंचना अब शुरू हो गया है। टीकमगढ़ से विधायक राकेश गिरी जी यहां पहुंचे हैं, भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष मुकेश चतुर्वेदी जी भी यहां पहुंच चुके हैं और भाजपा के जो निवाड़ी विधायक अनिल जैन और केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र खटीक भी यहां पर मतगणना स्थल पर पहुंच गए हैं। और सभी जिस तरीके से भाजपा के जो बड़े बड़े नेता हैं उनका आना शुरू हो गया है और जीत को लेकर बधाइयों का सिलसिला भी शुरू हो गया है। बाहर भी पटाखे छोड़े जा रहे हैं। काफी संख्या में भाजपा समर्थक लोग जो मतगणना स्थल है उसके बाहर मौजूद है और गुलाल और रंग और जिस तरीके से पटाखे फोड़ रहे हैं तो यहाँ जश्न का माहौल जरूर दिखाई दे रहा है। हालांकि कोरोना की वजह से किसी भी तरीके के जश्न उसको न मनाए जाने की हिदायत जरूर प्रशासन के द्वारा दी गई है, लेकिन कार्यकर्ताओं का जश्न इतना है कि वो इन चीजों का भी ध्यान रखते हुए यहाँ मतगणना स्थल पर पहुंच रहे हैं। और बड़े बड़े जो नेता हैं, दिग्गज नेता हैं, वो भी यहाँ पृथ्वीपुर और निवाड़ी में मतगणना स्थल पर पहुंच चुके हैं और बधाइयां दे रहे हैं। और पृथ्वीपुर के विधानसभा उपचुनाव को ये सीट जीतना वास्तव में भाजपा के लिए एक बड़ी चुनौती थी, जो भाजपा ने अब उसको हासिल कर लिया है। जिस तरीके से भाजपा की यहाँ प्लानिंग रही, सबसे पहले वरिष्ठ जनों से भी भाजपा ने लगातार उनकी मीटिंगें की, लगातार उनके साथ बैठकें की और वरिष्ठ जनों को भी जो अपने पक्ष में करने का जो मीटिंगों के दौरान, जो बैठकों के दौरान उनको समझाया और उससे भी माहौल काफी भाजपा के पक्ष में हुआ। और कहीं ना कहीं ब्राह्मण मतदाता जो नाराज थे, कई ब्राह्मण उम्मीदवार टिकट मांग रहे थे, उनको टिकट ना मिला और वो नाराज थे, जिससे जो ब्राह्मण मतदाताओं को नाराजगी बताई जा रही थी उसको लेकर भी डैमेज कंट्रोल BJP ने बड़े ही अच्छे तरीके से किया। उसके लिए भी ब्राह्मणों को साधने का पूरा प्रयास किया गया।
जी जी जी
ब्राह्मण वोटर जो यहाँ पे है वो काफी इफेक्टिव होते हैं और जो चुनाव है उनका उसमें बड़ा बिल्कुल योगदान रहता है और इस वजह से ब्राह्मणों को भी BJP ने पूरी तरीके से मनाने और साधने का पूरा प्रयास किया, जिसका परिणाम ये हुआ कि आज BJP जीत की ओर है और जीत चुकी है पृथ्वीपुर विधानसभा उपचुनाव। जी
बिल्कुल, और इसके लिए जश्न की तैयारी भी शुरू कर दी है जैसे कि आपने जिक्र किया। अच्छा जितेंद्र, हम मुख्यमंत्री को भी सुन रहे थे और मुख्यमंत्री की ओर से ये भी कहा गया कि जितनी उम्मीद थी उससे ज्यादा बेहतर नतीजे आए, उनकी तरफ से ये भी कहा गया, यानी कि कुछ सीटों को BJP पहले ही अपने लिए मुश्किल मानकर चल रही थी, क्योंकि प्रचार में भी खूब ताकत जो है BJP की ओर से झोंकी गई, केंद्रीय नेता तक प्रचार के लिए आए, तो मानकर ये चला जाए कि BJP को जितनी उम्मीद नहीं थी उससे ज्यादा BJP को मिल गया है इन उपचुनावों में।
फ्रेम सही आ रही।
जी ने सुना है, मुख्यमंत्री ने खुद माना था कि पृथ्वीपुर विधानसभा का जो चुनाव था वो उनके लिए काफ़ी मुश्किल भरा था, क्योंकि पृथ्वीपुर का जो फीडबैक निकल कर आया था उस पृथ्वीपुर विधानसभा ने बता दिया था कि कहने कि भारतीय जनता पार्टी को यहाँ से काफ़ी नुकसान हो सकता है। लेकिन मुख्यमंत्री ने कहा कि कॉन्फिडेंस थे और उन्होंने सारी सीटों का आकलन किया था और मजबूती के साथ इस चुनाव मैदान में उतरे थे और यही वजह रही कि उन्होंने उस सीट पर भी जीत हासिल करी जिसको लेकर BJP के अंदर ही लोगों ने ये कहा था कि इस सीट को जीतना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। तो ऐसे में कहना गलत नहीं होगा कि भारतीय जनता पार्टी ने और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक पूरी तैयारी के साथ इस चुनाव को लड़ा है और उसका परिणाम भी सामने निकल कर आया है कि जो सीटें हैं वो BJP.
बिल्कुल पूरी तैयारी के साथ BJP ने इस चुनाव को लड़ा है और इसका जो है नतीजा भी देखने को मिला है। आप सभी बने रहिए हमारे साथ, आगे भी अपडेट और जानकारी हम आपसे लेते रहेंगे। सबसे तेज नतीजे न्यूज़ स्टेट पर लगातार हम आपको दिखा रहे हैं। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक।